येस गुड मॉर्निंग एवरिमन नमश्कार स्टूडेंट स्वागत है आप सभी दों का इंडिया के बेस्ट आउनलाइन लर्निंग प्लैटफर्म फर यूपीसी सीसी प्रिपरेशन इस आई एस टापर्स मंत्र पर तो आगे बढ़ने से पहले बताईये स्टूडेंट सिफ मैं प्रॉपर्ली ओडिप्र विसिबल लेट मी नो इन चैट बॉक्स कैसे कैसा चल रहा है आप सभी लोगों का बताईये मुझे प्रिपरेशन के प्रिपरेशन में क्या सब कुछ ठीक है लेट मीनों स्टूडेंट्स तो चलिए बढ़ चलते हैं दिस डॉक्टर अनुराग Psyakarana, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring and past three years in online mentoring upon various edtech platforms. UPSC मेरे एक्षपेर्स सुद्गें दो बार परे सिनल इस देन का हैं फो अर्या इन फो एटर्म्ट इस नो इन वर मीन्स. I have also worked as assistant commissioner of sales taxes in Uttar Pradesh State Civil Services for three years after which I resigned to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants. टेलिग्राम चैनल आई एस टॉपर्स मंत्र पुने इसी टेलिग्राम चैनल पर आजएगा स्टूडेंट इस सेशन का फ्री पीडिएफ लेने के लिए यहां दिया हुआ है आप देख सकते हैं तो चलिए बढ़ चलते कल सेशन नहीं हो पाया था हम रियली रियली बरी सॉरी देख सेशन और कल से सेशन और पहले एट थर्टी अप्रॉक्स लेने का प्लान चल रहा है तो कल आप सभी लोगों को पहले से चला जाएगा सेशन लिंक आज रात में कल से एट थर्टी पर सेशन प्लानिंग चल रही है एट थर्टी अन्वट्स विगिन तिल नाइन फॉर्टी फाइव और टैन ओकलॉक तो चलिए स्टूडेंट्स बिना टाइम वेस्ट की आगे बढ़ चलते हैं देखते हैं 26 सताइस नोवेंबर के क्या क्या इंपोर्टन है जो छपा है और UPSC और स्टेट सर्विस के परस्पेक्टिब से ये यह राल सो गिंट विगिन फाम ये ट्री एक्स्टा अधिशन in this prelims के question papers UPSC के ही नहीं state services के discuss के जाएंगे in the current affairs session on a daily basis we are also going to see optional में क्या-क्या component निकालना है तो ये दो चीजें attach हो रही है students इस week से आपके current affairs analysis के session में in short Rajasthan उत्तरपदेश PCS बिहार PCS MPPCS and MPSC and Haryana administrative services इसके भी जो questions से along with UPSC prelims questions are going to be discussed in this from this week onwards जो भी relevant topics के साथ में relevant questions आ रहे we are going to discuss it off students okay okay just a minute just a minute I have shared two minute students two minutes रुकिये बस मैं share कर दू सही session link two minute okay so there is a problem uh session link wrong share हो गया students two minutes रुकिये दुस मैंने share ही नहीं किया session link okay just hold on for five minutes मैं session link share करके correct session link share करके फिर आगे हम लोग बढ़ते है session में I'm really sorry for this yes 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 good morning good morning में डो मिनें तूडेंट्स बगो मिनुट का इजये सच्चन अधिया थे कि आगे इतना पक्ता से ज़के लिए रुच कि आख़ने के लुटे झाल झाल तो मिन्ट गाल तो मिन्ट्र किवस् झाल झाल अब क्या सही सेशन लिंक शेयर हो गया है ग्रुप्स पे मिलेट मी नो स्टूदेंट्स अब रियली सॉरी थोड़ा रॉंग सेशन लिंक शेयर हो गया था तो मैं फिर से रिटरेट कर दूँ दिस डॉक्टर अनुराक सिंग वेलकम यू अन बोर्ड इंडिया बेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लैट्फॉर्म फोर यूपी एसी सीएसी प्रिपरेशन आइस आई एस ट करेंट अफियर्स पब्लिश हुए हैं जो इंपॉर्टेंट है यूपी एसी के पर्स्पेक्टिव से तो चलिए स्टुडेंट्स लेट सी यस गूद मॉर्निंग गूद मॉर्निंग शिवं सिया अपूर्वा हिमानशू सुजीता नेहा और अन अल अधर बढ़ चलते हैं मै मैं बता दू मैं फिर से रिटरेट कर रहा हूं कल से 8.30 का टाइमिंग पूटफ किया जाएगा करेंट अफियर्स का विल बी बिगिनिग बाई 8.30 एम इन दे मॉर्निंग तो फिनिश इट अफ दे करेंट अफियर्स बाइन फॉर्टिफाइव और टैन अप्लॉक इन दे हुआ था सेशन 26-27 तारीक करेंट अफियर्स हम आज देखने वाले हैं और मैं बता दो स्टूडेंट्स इस वीक से जुड़ रहा है दो क्रूशल कॉंपोनेंट्स आपके करेंट अफियर्स में हमारी तरफ से इस करेंट अफियर्स के सेशन में mcqs from uphc and from state services राजस्तान हो MP हो बिहार हो यूपी हो महराष्ट हो हरयाना हो इन सब के mcqs last two years के attach करके पढ़ाया जाएगा and also we are going to apart from this we are going to attach one more component and that component is this optional relevant क्या-क्या news है वो भी attach करके हम लोग पढ़ेंगे इस वीक से यह दोनों चीज़ें attach हो रही है students current affairs में यस good morning तो चलिए बढ़ चलते हैं डिस डॉक्टर अनुराग सिंग चीफ मेंटर at IAS Toppers मंत्र and IAS Toppers मंत्र लांच की है various offline income online courses free and paid both free courses में CSET का course students and mapping का course से कल की तारीक मंगलवार free courses की भरमार इसी चैनल पर आपको मिलेगा मैपिंग क्लास दो से पांच बज़े तक और CSET मिलेगा छे से आठ बज़े तक तो बिल्कुल जुड़े रहिएगा online come offline courses है और mapping में target 20 है इस बार target 20 means 20 questions mapping में reverse engineering approach से हम लोग शुरू कर रहे हैं जो भी news आया है mapping में उस relevant state से या country से हम लोग country wise और state wise mapping देख रहे हैं target 20 in 2024 हमारा अप्रोच है and students सक्षम mentorship classes prelims के लिए इंजीनियर किया गया है offline come online दो साल के current affairs, योजना, कुरुक्षेत्र, पूरा ecology environment, पूरा static areas का revision और साथ में international institutions, indices, reports, culture, सब कुछ कवर किया जाएगा along with ethics case studies, 20 G.S. test papers and 12 C.S. test papers in this सक्षम mentorship classes offline come online Saturday and Sunday इसके लाव स्टूडेंट्स लक्ष फोकस module इस वन यह और पोर्स कॉम्प्रिहंसिव दोस वोंट इडे कन गो फोर इट और इन में इसको लेकर कोई भी डाउट्स रहे 999-888-7354 and 999-888-7358 के उपर संपर्क कर लिजेगा students येस येस गुड मॉर्निंग newcomers can be begin of students आई रिखते हैं तो आज की तारीक 27 नॉएंबर 27 नॉएंबर 27 नॉएंबर को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट 26 नॉएंबर 26 नॉएंबर को कुछ अच्छा भी पहले हुआ था और कुछ बहुत बुरा हुआ था students पहले तो पहले खराब क्या हुआ था discuss कर लिया जाए शॉट में terrorist attack 2611 और बहुत ही means it was a big blow to our country's security it was a terrorism means captured terrorism became a minace for the whole of the country और इसी की बात हमरे terrorism के खिलाफ में stance और ज्यादा strict हुआ और state sponsored terrorism जो पाकिस्तान carry out करता इसे खिलाफ में हम लोगों ने जंग छेड़ दी United Nations में terrorism को खतम करने के लिए बंदूक या बॉम से काम नहीं चलेगा armed forces अपना role play करेंगे लेकिन इसके अलावा साथ में हमें diplomatic तरीके से international institutions में जाकर role play करना पड़ेगा और इसी को लेकर France has played a big role along with India to list the international terrorists to stop their funding और इसको लेकर लास्ट दो साल से news लगतार आ रहा है students तो ये बहुत ही खराब incident 2611 शायद 2008 में वह था students और इसके अलावा 26 November को और भी एक important constitution के perspective से बहुत important day क्योंकि national constitution day मनाया जाता है 26 November को all to signify that the constitution it was समिधान हमारा constitution assembly ने बनाना शुरू किया and supreme law of the land it is very very important document for the governance of the country और कर भारत सरकार ने कल 26 11 को ये देखिये you can see it here ये pledge का concept शुरू किया अपने website पर pledge yes it's a very important aspect of governance students देखा जाएं तो constitution day बहुत अच्छा दिवस और इसमें pledge का concept शुरू किया गया कल cover story pledges taken तो आप अगर government website my government.in पर जाते कल तो कल pledge लेने के लिए links दिये गए थे pledge का मतलब होता है commitment promise एक एक वादा एक वादा जो भूलना जाना वो वादा जो निभाना है और इसमें citizen से बोला गया that pledge लीजे different aspects में that constitution को respect कीजेगा nutrition ठीक से कीजेगा nutrition cereals का इस्तमाल कीजेगा अब भी जाएगा सर ये तो क्या दिखता थे सर OTP डालना जाए means mobile number डाला जाए mail ID डाला जाए और उसके बाद क्या परशानी है pledge लेने पर ये certificate तो generate हो ही जाएगा ऐसा certificate generate हो था देखिया students तो क्या वाकई में इतना असान है pledge लेकर भूल जाना नहीं this is all a concept of active citizen engagement ये देखिये proactive citizen engagement started off yesterday yes and the government doesn't want a passive participation from all of you it wants it wants you to become active you can say active process जो process है उसमें active होकर आपको participate करना है proactive citizen engagement कहते है इसे देखिये मैंने भी कल एक दो pledges लिये तो उसमें देखिये एक है ayurvedic diet and lifestyle का natural and sustainable living का और neutral cereals इस्तेमाल करने ये that means जवार और बाजरा के रोटी कहाएंगे सोच लिया है अब and preamble को respect देने का constitution को so these type of pledges and commitment certificates generate something called as inside you something called as the adherence to rules and regulations for the country yes ये OTP generate करके किवल अनुराक सिंह के नाम का certificate नहीं है students ये certificate वो है कि जब मैं अगर lifestyle कुछ भी बिगड रहा है मेरा तो कम से कम ये देखकर मुझे शरम आएगी और मैं थोड़ा track पर आकर काम करूंगा क्योंकि मैं बहुत important ingredient हूं इस देश का agree कर रहे हैं बच्चा लोग मुझे पताईए so this is something called as yes fundamental duties a concept दिया गया है कुछ fundamental duties समिध अगर है scandinavian countries are very very classical examples of this where the citizens become a role model they set examples for the others to follow and which type of citizens those who are empowered aware और आप से और हम से ज़्यादा empowered कौन है students रोज ग्यान हम लोग अरजित करने हैं newspapers में से शायद आप बहुत race में आगे है current affairs और current affairs के और session watch करके you are far ahead means you are much more empowered and educated than 99.9 percent of the people of the country yes so these type of pledges will help you and me become role models and set examples for the others to follow yes ये एक chain process है तो फिलहाल मैं बोलूँगा कि आप भी इस तरह के pledge लेकर और आगे बढ़िए commitment कीजिए आए आगे बढ़ते हैं आचे current affairs से तरह सबसे पहला news आज आया है दाहिंदु में और UPSC state PCS prelims कारणा daily fact shots में देखिए piezoelectric effect white quarts ticks ये देखिए students इंपॉर्टेंट topic science and tech का इंपॉर्टेंट topic science and tech का piezoelectric effect ये देखिए lighter दिया हुआ students ये देखिए finger है click किया जल गया क्या बात है piezoelectric effect ये क्या होता है भही piezoelectric effect आज दाहिंदु में आया piezoelectric effect is the ability of certain materials to generate electricity in response to mechanical stress okay mechanical energy ये देखिए मैं just a minute ये देखिए mechanical energy ये stress आप दियेगा तो ये उससे जो देखिए stress तो उससे जो इनका crystals का arrangement है materials के अंदर में crystals arrangement उसके कारण crystals arrangement देखिए arrangement के कारण students उसके कारण what is generated electricity ये देखिए तो mechanical energy is converted into power electricity इसी को कहते है energy can neither be created nor be destroyed but can be transformed from one one form to other form very important students clear yes yes गुरु नानक जैनती की आप सभी दों को शुपकमना है students तो ये देखिए piezoelectric effect ये Greek में piezen word से निकाला गया है piezen means squeeze या press press करना squeeze कर देना उसके कारण या Greek word में और भी एक word पुश पुश करना उसे कारण power generate होता है ये देखिए तो ये क्या सारे crystals में होता है नहीं कुछ कुछ materials में होता quarts ये देखिए note कीजिए students quarts के बारे में जानते हैं आप लोग मुझे बताइए second ceramics note कर लिजे prelims facts corner ये देखिए and third is lead zirconate क्या बात है lead zirconate yes students the first topic of current affairs today these materials can be asked in UPSC prelims which are which are the materials which generate piezoelectric effect ये देखिए आज science and tech the Hindu में last पर आया students clear है second topic आज का second topic ये देखिए ये applied topic है ये applied topic है क्योंकि आपने अभी एक movie आई थी बहुत famous होई थी movie students ये देखिए movie का नाम मुझे याद नहीं आ रहा है देखें नहीं है याद नहीं है देखेंगे जरूर अभी आने वाले समय में ठीक है अब लिए सर कौन सी movie थोड़ा हमें बताईए आए देखिए लिए आजा क्या परिशानी है students इस movie का नाम है two minutes कंतारा yes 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 क्या ये movie जानते हैं आप लोग students मुझे बताईए तो कंतारा movie में एक दिस यहाँ पर ये topic पढ़ी लिया जाए ये मैंने culture के component में put up किया है governance में put up किया कंतारा movie में ये देखिए ये दा हिंदु में कल आया था students और इंडिन एक स्पेस में भी आया हुआ है बेंगलुरू होस्ट कंबाला races what is the Karnataka folk sport and why was it banned earlier ये देखिए तो कंबाला is a folk sport practice in coastal karnataka districts especially in regions where Tulu speakers Tulu speaking population ही देखिए तूलू जो लोग बोलते हैं भाषा फॉर्म मेजॉरिटी and this came up in this movie कंतारा ये लिखा हुआ इस में कि उस movie में ये detail में means this folk art was portrayed in this movie तो आप कहेगा सर्थ ठीक है ये news में क्यों था देखिए news में क्यों स्टूडेंट्स देखा जाए यहां पर a coastal flavor kambala makes a splash in bangaluru so the cries of bangaluru kambala नम्म कंबाला रेंट देयर as hundreds of pairs of colorfully decked buffaloes ये देखिए ये buffalo race देख रहे हैं आप बैंगलोर में इसको लेकर मुद्दा उठा स्टूडेंट्स क्योंकि इसके पहले भी सुप्रीम कोट ने बैन लगाया था आनिमल रेसिस के उपर ये देखिए क्या सुप्रीम कोट ने बैन लगाया था ये ये देखिए इसके पीछे एक अर्गनाइजेशन ने जिसने बैन लगवाया था पीपल फॉर एथिकल ट्रीटमेंट ऑफ अनिमल स्पेटा नाम तुछ जानते ही है क्या डिसकस किया गया क्या टूडेश बैक्टली स्टूडेंट्स सो पेटा हैड फाइड पेटिशन अगेस्ट ऑल ट्रेडेशनल स्पोर्टिंग इवेंट्स जिसमें अनिमल अभी उसके हिसाब से हो रहा था एंड कंबाला ही नहीं इसमें जली कट्टू तमिलनाड में बुलो कार्ट रेस महराष्ट्रा में यह देखिए हर जगा जहाँ आनिमल्स परफॉर्म करने थे इवेंट्स पर इस पर बैन लगा दिया गया था सुप्रीम कोट का यह वर्डिक बहुत इंपोर्टेंट था 2014 में यह देखिए इट रूल तो बैं जली कट्टू कंबाला बुलो कार्ट रेसिंग इन 2014 यह देखिए इसी नियूस में आया वापसी कर गया क्योंकि जनवरी 2016 जन्वरोंकि को सला यह देखिए सूला था इंवरोंकि दिस चूडिक का अवाली कार्ट अनिवर्ट धिर रम्हाव टेरी नियूस्ट प्रिंट इंट इंट इन आपनेंग्य। yet yet there was this was made subject to certain conditions seeking to reduce the pain and suffering of bulls ये देखिए तो ये आप देख सकते हैं साफ साफ कंबाला रेस को लेकर क्या मुद्दा उठाए स्टूडेंट से देखिए Supreme Court versus executive नोट कर लिए ये बस single line sentence environment ministry यहाँ पर ये देखिए हेंदर सरकार की सुप्रीम कोट पेटा के petition पर वर्डिक देता है cruelty to animals bans जली कट्टू and कंबाला the environment ministry says no let's make a exception traditional sports है let's celebrate it but but with less pain to animals ये देखिए less pain उसमें बुला गया जानवरों को कम pain देने की बात रसी बाना जाता है नाक नाक में बहुत दिक्कत होती है जानवरों को स्टूडेंट्स ये देखिए clear वैबों ने put up किया और बाकी समी लोगों का students एक यहाँ पर point होगा discussion का that देखिए कि सर क्या सही है cultural traditions सही है या cruelty to animals के कारण ये cultural traditions बंद कर दे जाए ये सही है आप लोग बता है ये फटा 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 ये दो मिनिट का discussion कर लिया जा students I suppose that discussion is needed कि देखिए cruelty to animals एक negative point है because of cultural traditions cultural traditions ये देखिए जो बुल्स होते हैं या बफैलो होते हैं उनके कार उनको दिक्कत होती है नाक में रसी बाना जाता है मारा जाता है कोड़े से जब तक की आगे नहीं बढ़ते हैं So is it okay or should we go for stopping or banning these cultural traditions मुझे आप लोग बताईए तो cultural traditions का कहीना कोई meaning तो है कोई background तो है Yes, environment ministry ने कहा कि ये traditions carry out किया जाए क्योंकि अगर ये खतम हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी किसी culture के लिए किसी समाज के लिए It's a expression of society yet yet word comes out you can celebrate it yet stop cruelty to animals अब लिए सर क्या ये इतना असान है नहीं ऐसा कानून implement करना बहुत tough है कौन देखेगा कि cruelty कितनी हो रही है क्या cruelty के लिए यहाँ पर cruelty कितनी हो रही है कितना permitted है animals का use permissions ये देखिए क्या इसके लिए set of regulations आने चाहिए अगर आप allowed कर रहे हैं तो students ये देखिए This is called what is known as subjectivity comes up There should be objectivity कि जानवर का इस्तमाल ऐसे ऐसे और ऐसे होना चाहिए ऐसे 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 नहीं होना चाहिए लेकिन बस vague words में put up कर दिया गया and this is where again the court again the case will go in the court आप देखिएगा clear ना तो अगर आप मैं हटा रहे हैं हटा दीजे मैं cultural tradition जरूरी है ठीक है लेकिन there should be a institutional setup और there should be a proper rules and regulations of objectivity कि जानवर का इस्तमाल ऐसे ऐसे ना किया जाए कोड़ा हटा दिया जाए अब कोड़ा हटाया जाएगा तो जानवर ही फिर उठा कर पटक देगा नहीं तो अब इसको लेकर देखिए भाई objectivity जरूरी या देखिए पता है फिर से पेटा और animal rights activities चले गए केस चल रहा है सुपरीम कोड कह रहा है कि एक never ending हो गया है क्या सारी चीजों पर केस हो जाता है मैं वाडिक देता हूं फिर उधर से आता है इसे कहते lack of clarity of lack of clarity and lack of objectivity in the rules and regulations there should be complete clarity about and time has come we define what is cruelty to the animals there should be a clear-cut definition from the government side ideas यह देखिए तो यही है students कंबाला कहां होता है तूलू speaking districts में इसी लिए मैंने prelims facts में यह point शुरू किया देखिए तूलू speaking regions कहां है तूलू नाडू कहते हैं वे और also fighting for a separate state students देखिए तूलू नाडू केरल और करनाटा का coastal region से देखिए नोट कर लिए तूलू नाडू यह देखिए तूलू speaking region से देखिए यहां पर तिस region यह देखिए तूलू नाडू देख रहे हैं आप यहां पर coastal करनाटा का you can see it here तो जानवर कहेगा बहुत कोड़े बरसाए थें बदला लेने का समय आ गया है मना किया गया है कोड़े नहीं बरसाने हैं मेरे उपर तो मैं भी मोड में और मूड में आता हूँ था पटकेंगे इन शॉट जानवरों के अंदर भी या इनिमल्स और प्लांट्स दे हैव लाइफ स्टुडेंट्स और शुड़ बी एक क्लियर कट डिमार्केशन अफ हाव तो यूज़ और प्लांट्स आप गईगा सर पहले से क्या ऐसा नहीं तदी कि पहले और आज पहले तो बहुत वाइल नहीं और ये कल्चरल ट्रेडेशन्स इंसान लेकर आया है और इंसान बिल्कुल हमेशा सही होगा ये नहीं है आए फिलाल आगे बढ़ते हैं स्टुडेंट्स तूलू स्पिकिंग रीजन्स देख लीजेगा साउथ करनाटका एंड नॉर्थ केरल तूलू नाडू आए जोड़ा है अर्बनाइजेशन में जियोग्रफी और बच्चा लोग आप लोग उठा लिए पैन और पेपर और नोट कर लिए ये अर्बनाइशन के प्रॉब्लम्स में आएगा जो हम डिसकस करने जा रहे हैं पिलाल अर्बनाइशन को या अर्बनाइशन को लेकर याद है स्टूडेंट्स मैंने तीन-चार हफ्ते पहले एक आर्टिकल डिसकस किया था अर्बनाइजेशन कंस्ट्रक्शन एर क्वालिटी इंडेक्स आर्टिकल हैट कम अप वेंसा हैड शोड़ दा इमेजेज ऑफ पुने विए कंस्ट्रक्शन इस गूइंग अप ऑन रोड साइड सैंड मेट्रो बनाया जा रहा है रोड बनाया जा रहा है लेकिन ये बिल्कुल सही है रोड बनाई ये मेट्रो बनाईए लेकिन कहीं पर भी सेफटी प्रोटोकाल स्थ नहीं फॉलओ हो रहा है क्या मैंने डिसकस किया था मुझे अट आया sa أوDN use means when I go to drop my son to his school वहाँ पर Metro construction चल रहा है तो दो दिन पहले का नियूज आया कि एक बच्चा छोटा बच्चा जो उसी स्कूल में पढ़ता है he was going along with his parents शायद स्कूल छोटा था उस समें निकला था वो और फिर उपर से girder और चीज़ें स्लंप कर गई नीचे means इतना busy road है और वहाँ पर construction चल रहा है and the child that child succumb to injuries see urbanization without proper planning will not yield anywhere पता है यह कैसे हम लोग urbanization कर रहा है जैसे कि UPSC के aspirants अंतिन दिनों में notes त्यार करते है UPSC का aspirants का चलेगा उसका अपना life effect हो रहा है यहां नहीं चलेगा यहां जनता का life effect हो रहा है means roads निकले हुएं बीच में से on both the sides and infrastructure development should go on why not proper planning right from since 6 a.m. in the morning the cement mixtures and the JCB trucks come up on the roads there should be a proper approach कि कब उनको सड़क पर आना है school के पास और कब नहीं आना है there lies the problem आए फिदाल आगे बढ़ते हैं मैंने उस दिन कहा था कि कुछ ऐसा हो जाएगा means it is like I am going road निकला वानेचे से अगर जरा ससना किया खतम वहीं पर ऐसी कंडिशन आए आए आगे बढ़ते हैं अब इसे बता है क्या डिसकस किया रहा है हम लोगोंने रेलवेज का फ्लीट मींस रेलवेज कि डीजल लोकोमोटिफ्स डीजल लोकोमोटिफ वर्क डील डबलू वरान सी जानते हैं आप लोग मुझे बताईए स्टूडेंट्स डीजल लोकोमोटिफ बनारस में बनते हैं डील डबलू में और चितरंजन लोकोमोटिफ वर्क्स चितरंजन निर आसन सोल वेस्ट डीजल इंजिन में इनक्प्लिट कंबस्शन से सस्पेंड़ पार्टिकल जादा निकलते हैं यह देखिए यह है इमेज डीजल इंजिन के पॉलुटेंट्स का और आज के आर्टिकल में रेलेवेंट टॉपिक स्टूडेंट्स यह देखिए यह देखिए है तो इस डीजल इंजिन नाइट्रोजन इस दमेजर एमिशन फ्राम डीजल इंजिन नोटेट डाउन यह आ सकता यू-पी-अ-सी में नाइट्रोजन कारवन डायकसाइट वाटर वेपर ऑक्सीजन बट यह देखिए पालुटेंट्स जो है न यहीं पर दिक्कत है students इसमें सबसे ज़्यादा suspended particulate matter यह देखिए SPM और यही diesel engines railways के बंद कर दिये बंद किये जा रहा है means कहा जा रहा है कि railways will go for 100% electrification and diesel locomotives will not be working yet what about the trucks tell me are the trucks still operating upon diesel engines tell me students don't you think time has come कि petrol और electric vehicles की बात की जारी सबसे by electric vehicles किस field में आने चाहिए बड़े vehicles में क्योंकि petrol engine से कहीं ज्यादा problematic diesel engine से यह देखिए students so a good point railways has gone in for electrification why not the same in trucks and this is what is being discussed out here यह देखिए fleet electrification trucks ka fleet electrification किया जाया to tackle urban pollution and this is a correct approach in fact they should be the key focus area very good article comes up in the Hindu today यह देखिए key focus area if we are to tackle the urban pollution यह देखिए urban pollution में जब railway इतना काम कर रहा क्यों नहीं heavy investments ministry of road की तरफ से यह देखिए आउट है अपने आप electric जब buses आ गई है electric buses आ गई है अब trucks की बारी है और कार और टू विदर से पहले trucks लाए जाए ऐसे तो यहां लिखावा students the focus must be on extend must extend to diesel trucks and dust mitigation यह देखिए इस रिटें दियर quality index in many intensities has entered the red zone several days this year delica means why he purani cheese a when he purani but the increase in truck fleet about nine lakh new trucks are added to Indian roads every year you take him and India may 70 lakh trucks a 70 lakh truck in the key India carries over 2 trillion 10 kilometers fret on trucks annually these trucks consume over one-fourth of Indian oil imports and contribute over 90 percent of road transport CO2 emissions से देखिए मतर्ड ट्रक्स के वल focus किया जाए तो हमारा oil import भी रुख जाएगा और carbon dioxide emission भी रुख जाएगा देखिए have a look so this is a clear cut example of students that truck trucks को अगर के वल रिप्लेस किया जाए electric truck से तो कितना बड़ा change होगा adds off to the writer and I suppose you'll agree with the facts the person has put up out here one-fourth of Indian oil imports will be stopped 90 percent of CO2 emissions stop India net zero carbon emissions achieve कर लेगा बहुत जल्द सेट करेगा example developing countries के लिए और अगर electric trucks बनाए जाए तो India export भी करेगा पैसा भी कमाएगा इस पर focus shift किया जाना चाहिए पस पैसा नहीं है हम लोगे पास और ना तो इंजिनियर से हम लोग कि ट्रक्स के लिए company खोल देने तो यही काम करते हैं यह देखिए मुझे तो लग रहा है कि यह देखकर इनका विचार की ट्रक बनानी company को लए देख आपनी खोल लिथे खिन पैसा नहीं है इस ओध पैसा है वह बना रहा है अपर क्लास के लिए अलेका वेहिकल्स का यह देखिए प्राइस एक नॉर्मल ट्रक का प्राइस नॉर्मल ट्रक का प्राइस एंडिया में लग बग चालिस लाख रुपे है एलेक्रिक वहिकल का और सवा क्रोड रुपे हो जाएं यहीं कहा या लेकिन सवा क्रोड रूपे भी ठीक ठाक है स्टूदेंट्स नहीं मुझे बताईए जब फोर वीदर्स आ रहे हैं इतने बड़े बड़े जिसके एक और सवा करोड रुपए जिसके प्राइस हैं तो वाइं नोट इस इंजन ट्रॉक फ्लीट यह रिखिए 1.7 करोड रीच कर जाएगा ट्रॉक फ्लीट इंडिया का दोज ल आपटल अठीड आपटल आटफेश्या रिटीफ़ में उन्सेट फॉपिपड आफ पॉलिक लासट गॉपिट इंडिया पर स jackets is Ums requirements ofłem यहां पर केवल यह वहिकल रन करेंगी, this is another input from the writer of this article, so you can quoted students out here learning from the topic, यह देखिये, first trucks, consume one-fourth of oil imports, यह देखिये, second, 90 percent of CO2 emissions, यह देखिये, second point, trucks should be replaced by e-trucks, यह देखिये, second point, green fret corridors, यह देखिये, should come up on the roadways, fret corridors, और यह इसका समय, जितना देर उतनी दिक्कत, समय आ गया इसको focus में दाने का, इससे तीन फायदे होंगे, नोट कर लीजे, इंडिया का import will reduce होगा, import will reduce, yes, air quality index of cities will better, better, and net zero carbon footprint achieved, agree कर रहा है ना, मुझे बताईए students, यह देखिये, यही बस इतना इस article से काफी है, देखिये, bankable project का मतलब होता है, वो project जो, वाकई में practically possible हो, हवा की projects नहीं, बात समझ में आ रही है, bankable projects, bankable projects, bankable teacher, जो UPSC की तयारी करवादे, bankable teacher, टोटरा नुराक सिंग, गॉट इट, किने UPSC की लेवल की तयारी हो जाए, that's it, आईए आगे बढ़ते हैं, यह society का topic था, urbanization में से link कीजेगा students, and geography option जरूर से इस topic को उठा लीजेगा, next, GS paper 3, ecology environment and disaster management के topic से आज एक article आया है, यह देखिए, लेकिन उसके पहले यह देखिए, ecology environment के लिए, science tech के लिए, science tech की field से आया है, यह कैची दिखाई दे रही है, the scissors are going to cut a grass, okay, grass cut हो रहा है, plants warn each other of danger and now we can watch them, क्या बात है students, यह देखिए, तो घास काटते हैं आप, कभी भी, यह पेड़ पौधा कट करते हैं, तो plants भी emotional होते हैं, students उनके अदर जीवन हैं, और वो अपने आस पास के plants को बचाने के लिए, substance release करते हैं, इस substance का नाम यहां दिया हुआ है, बस इतना काफी है, यहां से पढ़ना, green leaf volatiles, GLVs, noted down students, prelims, very important, what is GLV, यह देखिए, substances released from the plants in times of stress, यह देखिए, और in times of our approaching danger, क्या यह आप, green leaf volatiles, आप पुछे हैं सर, क्या यह हम दो देख सकते हैं, या कुछ, means, can we feel it without senses, yes, smell, कितनी में आपने देखा होगा, आप किसी जंगल ज़ाड़ी में गए, ऐसे ही, घूमते हुए, कभी पैर से trample कर दिया, किसी ज़ाड़ी को, you don't think students that, कभी-कभी एक अजीब smell आना शुरू होता है, वहाँ से, green leaf volatiles, यह देखिए, हाँ पर very important, a danger sign, that's it, yes, we have, we need to check, not only, shifting to electric, we need to check, chat box का मैं answer कर रहा हूँ अभी, we need to check emissions, standards, सब कुछ, यह लंबा प्रस्से लेकिन करना तो पड़ेगा ना, भाई हमारा focus दिखिए, it's all about priorities, अगर priority में कोई चीज है आकी, तो आप उसके लिए समय निकाल लीजिएगा, और सरकार को इसके लिए समय निकालना जरूरी है, यह देखिए, so is this topic clear students, insect damage करें, यह देखिए, insect damage करें students, insects damage, coming back to this topic, insect damage कर रहा है, यह आप trample कर रहा है, यह fungal यह bacterial infection हो रहा है, तो plants are releasing green leaf volatiles, to let the other plants know in the vicinity that there is a approaching danger, danger can be infection also, यह देखिए, infection, yes, stress, infection, insect damage, यह देखिए, और सबसे बड़ा शातिल जानवार इनसान, human being अगर अप्रोच किया है, तो और ज्यादा यह देखिए, is it clear, green leaf volatiles are released in which scenario, you, that's it, green corridor के ओपर फिर एक topic आया, वहाँ पर green corridor का मतलब होता है, dedicated green corridor से emissions कम होंगे, emissions not congestion, emissions की बात कर रही है, तो क्या यह topic और इसके पहले का topic clear होगे है students, आई यह आगे बढ़ते हैं, यह हैं तिकिंदर सिंग पनवर, यह deputy mayor रहे हैं, शिमला के, इन्होंने पहले भी हिमाले के उपर कुछ लिखा था, if I am not wrong, one month back, he had written an article over, हिमाले needs a carrying capacity concept, yes, again he has come back, he is writing, molding the Himalayas needs caution, and टिकिंदर सिंग पनवर, his article is a classical example that apart from a politician, you can be a knowledge specialist also, I was surprised to see this article in today's The Hindu, you know why, क्यों आप surprised होते हैं, नहीं, अगर कोई politician जानकार निकलता है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, यह देखिए, बहुत अच्छा लगता है, और इन्हें पता है, कुछ नया ग्यान इन्हें पता है, क्या पता है, इन्हें दो चीज़ें पता है, जो इन्होंने पुट अप किया है, and means I love the concept, he knows about main central thrust of हिमाले, he knows about main boundary thrust of हिमाले, you might say that sir इन्होंने हुसता है यह नहीं लिखे हो, कोई और लिखा हो, फिर भी पढ़ा तो होगा इन्होंने यह देखी, बहुत अच्छा concept यह देखी, so he is writing about what has happened in उत्राखंड channel collapse, यह देखिए, अभी चली रहा है सब कुछ, अन्डे 15, सिल्क यारा, उत्तरकाशी रस्कीवर सेट 100 आवर वर्टिकल ड्रिलिंग टार्गेट, आज ही का निए उसे देखिए, वर्टिकल ड्रिलिंग देख रहे हैं आप, क्या devastation हुआ है उस जगह पदा, अर्थ बोरिंग मशिन ड्रिलिंग अ वर्टिकल होल इन्टु दा सिल्क यारा टनल यह देखिए, आप बताएए स्टुडेंट, जो वहां मजदूर फंसे हुए हैं, उसके बाद जितने लोग वहां गए हैं, क्या मजदूरों का जीवन, इन लोगों का समय, पैसा मुझे बताएए, क्या यह जड़ीबी में इसे माइनस करना पड़ेगा, यास. So don't you think चार धाम प्रोजेक्ट और वाइदिन अप दे रोड इन दो हिमाले बेल्ट, should be taken up with caution, yes, this is what the person has written up. And this person is writing that utter tunnel, जो रुठांग पास पर बनाया गया है, वहां पर एक बहुत बड़ी चीज़ थी, second point what he knows, that the company which made the utter tunnel, it was a foreign company, और उस tunnel में किसी को भी अलाव नहीं था जाना, safety protocols were followed completely, यह देखिये, safety protocols, कि जब तक टरनल पूरा complete नहीं होता है, आंदर जाके बैठा नहीं है, यह देखिए, यह utter tunnel का photo है, complete होने के बाद लोग जा रहे हैं देखिए, घुमने के लिए, border roots organization, बाहर की companies अच्छे से काम करती हैं, लेकिन वही काम जब local companies को दिया जाता है, यह ऐसे ही बिना किसी टेंशन के लिया जाता है, तो क्या होता है, तो क्या होता है, यह देखिए, हैव लोग, सोचिए उस जगह पर अपने आपको imagine करके कितना अजीब, मिस लग रहा होगा कि, लग रहा होगा, जिन्दा बचेंगे कि नहीं उस जगह पर, and you know what, evacuating them, taking them out, उसके अलावा एक सबसे बड़ी चीज है, कि यह condition क्यों हो एमर्ज किया, और लगतार एमर्ज कर रहा है, लेट सी इस आर्टिकल स्टूदेंट, यह देखिए, molding the Himalayas needs caution, उत्तर काशी टरल कोलाप्स has thrown light on the major flaws in infrastructure development in Indian Himalayan region, so the first point which has been discussed in this topic is first, यह देखिए, learnings on the topic, Himalay, मैं इस पूरे आर्टिकल का क्रक्स लिख रहा हूँ, Himalay, rocks unstable, rocks unstable, and sedimentary rocks है, sedimentary rocks है, यह देखिए, which are weak, यह देखिए, hence, weak, second point, हिमाले में, rocks complex है, अभी तरह, decode नहीं हुआ है, कि कैसे, sedimentary rocks के साथ में, और कौन कौन से rocks है, in such a scenario, what should be done, planned approach, यह देखिए, planned approach, planning कौन करेगा, geologist, और कौन करेगा, geotechnician, यह देखिए, यह सब शब्द नया नया दिख रहा है हमें, यह सब सुट्जर लेंड वगरा में, जहां tunnels बनाये जा रहे हैं, यह tunnels बनाये ही मत, यह बना रहे हैं, तो पता नहीं ची कि कौन इसको करेगा, ऐसा नहीं है कि, anyone can come and start doing it, no, geotechnicians, और फॉर्थ पॉइंट, प्रॉपर आर एंडी अजनसी के लिए, आर एंडी इस्टिशूचल अजनसी, यह गंगा प्लेंज की सड़क नहीं है, कैसे भी बन जाएगा, यह देखिए, पहला पॉइंट, इस आर्टिकल डिसकॉसिस क्यारिंग कापैस्टी, वेरी गुट पॉइंट, अन्यू कंसिप्ट कमस अप, मिस्टर पनवर, टाक्स अबाओ, करिण करपैस्टी शुद नहीं क्लूद नमबर फ पीपल, इस वाजसू टेकन टो, कागनिजनस नमबर फ प्रोजेक्ट्ट्ट्स, कि maximum projects कितने allowed होने चाहिए एक समय में यहां पर यह देखिए agree कर रहे हैं मुझे बताईए students maximum project से देखिए and third point Mr. Tikendar Singh Palmer is talking about that there is a main central thrust of fault line और उसी fault line पर टनल बनाया जा रहा था main central thrust एक fault line है एक gap है fault का मतलब क्या होता है gap किसके बीच में हिमांचल और हिमादरी के बीच में यह देखिए और उसी में बनाया जा रहा है यह टनल यह तो वही बात हो गई कि नाली है means या कुछ कहीं पर गड़ा है गड़ा नीचे में ऊपर में ब्रस प्लास्टर कर दिया गया गड़ा नीचे तूटे गाई ना वहां पर यह देखिए सो में सेंटरल फ्रस क्या होता है स्टूडेंट देख लिए यहां पर यह देखिए में सेंटरल फ्रस्ट is a major geological fault line gap between greater and lesser हिमाले and greater हिमाले it turns along 2200 किलोमेटर longitudinal extent boundary of the हिमाले इन नौथ्वेस साउफिस डिरेक्शन यहीं पर इंडो अस्टेलियन ऑन गेशन प्लेट करते है इसको मैं डैगर में देखा रहा हूं यह देखिए यह देखिए यहाँ पर students main central thrust यह देखिए black से mark किया गया देखिए यह देख रहे हैं यह main central thrust है यह देखिए यह सब देखिए gaps है students और इसके लिए research होना चाहिए एगरी कर रहे हैं मुझे बता दिए यह देखिए okay so prelims question main central thrust and main boundary thrust क्या main boundary thrust देखिए यह देखिए और south में देखिए शीवालिक्स के पास में देखिए यह दोनों का research करके ही तो carry out किया जाना चाहिए yes तो आपका homework है main central thrust and main boundary thrust आपका homework students prelims में geography और फिल जब होता था prelims में हमारे समय equation आया हुआ है अब GS में भी आ सकता है प्रिपेर कर लीजिएगा elaboration चल रहा है topics का and last point students इसके अलावा तीके अनर सिंग पनवर कह रहे हैं कि safety protocols भी कोई चीज होती है follow करने के लिए टनल में मजदूरों को क्यों जाने दिया गया it's not like tunnel में काम करो फिर बाहर निकलो यह नहीं कि वहां जाना है फिर it's like you should be strict about the कौन अंदर गया है कौन बाहर जा रहा है safety protocols are falling atal tunnel रोह थांग pass and as you can see इससे जादा unstable zone में है वो लेकिन no accidents agree कर रहा है मुझे बताईए so it boils down to that इससे खराब जगह पर भी अच्छे से टनल बन रहा है तो यहां क्या दिक्कत है और फिर पॉइंट students there should be audit of tunnels जो सरकार कह रही है लेकिन audit के लिए there should be a strict criteria yes यह देखे criteria audit करके क्या होगा यह वही बात हो गई चलो तुमको देख लेंगे कैसे देखेंगे किस तरीके से देखेंगे यह देखें अब आप गया कि सर इतना सब लर्निंग्स आये हैं टॉपिक से यह यह देखिए आगे कुछ भी प्रोजेक्ट करना है इन चीजों पर ध्यान देना है अब आप गया सर जब इतना सब पता था तो क्यों प्रोजेक्ट भेजा गया आगे प्रोजेक्ट को लेकर मैं नहीं कुछ बोलूँगा सुप्रीम कोट में दो साल से डिसकुर्शन चल रहा था वाइडेनिंग को लेकर पिटिशन गया था सुप्रीम कोट ने रोक लगाई थी फिर सुप्रीम कोट में को सरकार ने कहा कि आप गो एड दीजिए हमें डिफेंस परपस से ये रोड चाहिए सुप्रीम कोट ने का डिफेंस परपस ब्रहमोस मिसाइल ले जाना है ठीक है रोड वाइडेन कर रोड वाइडन कीजिए कोई दिक्कत नहीं है जल्दी किस बात की है इट्स पात की है इट्स अकीन तो यूपीसी एस्पिरेंट कमिंग अप इन दे मन्थ आप अपरेल सेंग सर मुझे में 26 तारी को एक्जाम देना है अब बताईए कैसे तैयारी शुरू की जाए फॉर्म फिल अप कर दी था लास्ट जे और अब तैयारी करना है क्या हो पाएगा ऐसे ही तीन साल पहले एक बच्चे ने आकर चैट बॉक्स पूछा था उससे मैं आन अकैडमी पढ़ा रहा था यहां से एक सवाल निकल सकता है हर चीज को करने का एक समय होता है क्लियर तो प्लैनिंग करके किया जाए काम वो काम करो न प्लैनिंग करो न चलिए आगे बढ़ते हैं लेट सी स्टूडेंट्स नेक्स जी एस पेपर थी एकलोजी अन्वार्मेंट के टॉपिक से कल का एक आर्टिकल है अन्टर्टिका जोजोन होल एक्स्पैंड्स मिड्स्प्रिंग सिंस 2001 यह देखिए तो पहली बार जोजोन होल एक्स्पैंड करना शुरू किया और दिक्कत की बात है स्टूडेंट्स ओजोन क्या है आप को इपता है ओजोन होल हीलिंग हो रही थी आपको इपता यह जो एक्सी दिस इमेज ओजोन होल को लेकर जो एग्रिमेंट बनाया गया था उसका नाम आप देख सकते हैं बैग्राउंड देखा जाए स्टूडेंट्स ही देखी दिस इस दे बैग्राउंड विए न ऑस्टिया में पहले 85 में बैठक होती है क्योंकि इसके पहले ओजोन होल देखा जाता है कि चिंता की बात है ओजोन होल बन गया है अंटर्क्रिका के उपर औस्टेलिया के उपर ओजोन इस डिप्लीटींग ओजोन क्या होता है आप देख सकते हैं ओजोन is a component of स्टाटोसफियर ये देखिए and it prevents the UV rays from coming inside UV rays जानते हैं आप लोग अल्ट्रा वालेट रेज स्टूडेंट्स चेल मी अल्ट्रा वालेट रेज हांफल होते हैं नॉर्मल लाइट हांफल क्यों नहीं होता है इसके बीजे क्यों इतना फर्क है अल्ट्रा वालेट रेज का वेवलेंट छोटा होता as compared to visible light छोटा वेवलेंट से क्या होगा ये देखिए इस ते सेम तिंग देखिए ये visible light का वेवलेंट है this is the crest, this is the trough, this is one wave मान जिए ये एक second में एक wave आ रहा है आपके पास ultraviolet rays में ऐसे होगा दो waves आ जाएंगे तो आप बताएए कहां पर ज़्यादा energy आ रही है UV rays में और UV rays की energy आपकी body सहर नहीं कर पाती है इसलिए इस फोटो सेंसिटिविटी reddish blisters comes up on the skin this is a clear cut example of low wavelength high frequency wave coming and striking इसके आगे की चीज़ है x-ray इसके आगे की चीज़ है gamma rays gamma rays में जाए खड़े हो जाईए खतम एक मिनट के अंदर तो वैसे UV rays ये देखे UV rays को रोकने के लिए ozone है कहां पर है stratosphere ट्रोपोस्फियर के ऊपर लेकिन ये ozone deplete कर रहा था उसके पीछे कुछ वजहें थी देखें यहां पर इसे कहते हैं chlorofluorocarbons you might have heard students tell me in the chat box so you can see here chlorofluorocarbons इसी को खतम करने के लिए हटाने के लिए लाया गया Vienna में agreement और Vienna में जो convention sign होता है यही convention का मतलब होता है agreement which once sign becomes binding इसी में फिर target set किये गए और target set करने के agreement का नाम पढ़ा Montreal Protocol 1987 सुनाय आप लगोने मुझे मताये students इसी देखें convention के बाद ही protocol आता है protocol means targets, penalties सब दिये रहते हैं यह देखें तो Montreal Protocol जब आया तो बोला गया ozone अब heal करना शुरू होगा और ozone heal करना शुरू कर दिया यह देखें अंटरक्टिका का map दिख रहा है यहां पर students यह ozone hole दिख रहा है and ozone के measurement units, Dobson units होती है, यह देखें, Dobson units, British professor measured it in 1981 for the first time, यह देखें, that's it, Montreal Protocol has been the most successful, it has reduced emissions a lot, emissions reduce करने के यह सफल क्यों हुआ, क्योंकि इसमें emissions को replace करना, chloro-fluorocarbons को hydro-fluorocarbons से, yes, CFC को देखें, chloro-fluorocarbons, इसमें chlorine and fluorine यह देखें, इसमें को replace किया गया hydro-fluorocarbons, hydro-fluorocarbons, अब main, जो culprit है, कौन है बदमाश इसमें से molecule, halogenes, chlorine and fluorine, यहां पर दो हैं, यहां पर किवल एक, आप देख रहे हैं, अब देख रहे हैं, this was it, India is also a party in this Montreal Protocol and it became the most successful treaty because सारे कंट्री से साइन कर दिया, इसे universal signature कहते है, universal treaty बन गई है, यह देखिये, every UN state signed it, signifying a big big cooperation, clear, तो Dobson units, CFC, HFC, Montreal protocol, Vienna connection, clear students, अब news पर आते हैं, news आया है, expand करना शुरू कर दिया है, last day discuss कर रहे हैं हम लों, सबसे सफल ट्रीटी, सब जगह UN के website पर, पता नहीं शायद नजर लग गई, क्या किसी की, देखिये यहां पर, the core, middle stratospheric layer of Antarctica, ozone in mid spring has experienced 26% reduction since 2004, but now, but now recovery has stabilized and now the ozone is reducing again, यह देखिये, तो यही चीज़ down to earth में as student से देखिये, मैंने attach किया यहां पर, इसका component, आईए आगे बढ़ते हैं students, यहां से prelims के लिए important information होगया, आईए आगे बढ़ते हैं, next topic, ecology environment से, sorry science and text से, GS paper 3 science and text section, कल 10 Hindu में कुछ हाया students, how does our brain learn to read, यह मिस्टर डीब बाला सुबरमनियम, यह सिलिबस बढ़ाते हैं, लेकिन ग्यान भी बढ़ाते हैं हम लोग, डिसलेक्सिया के बारे में लिखा हैं इनोंने, देखिए, यह फोटो देख रहे हैं आप, दो लोग इनके दिमाग के अंदर देखिए, किताब के खाने और किताब डाला गया, यह देखिए, यह इनसान किताब अच्छे से रीड कर ले रहा है, इस इनसान को दिक्कत हो रही है, आए बढ़ चलते हैं, क्या लिखा हुआ है, इस टॉक is of how the children begin to read, अच्छा मुझे पताएं, students, बच्पन से लेकर अभी तक, क्या बच्पन में जितनी early reading habits आती है, क्या उसी पर आपका आगे का, मैं तो believe करता हूँ, अब आप क्या believe करते हैं, नहीं पता मुझे, the earlier the child, the kid starts reading and analyzing things, the more smart the kid becomes, yes, that's it, and this is why in many of the schools reading, reading, अभी reading को लेकर एक movement चला हुआ, NGOs भी participate कर रही है, and one book at least बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, हर महीने, हर schools में, फिलहाल हमारे समय में, मैं बता दू, हमारे समय में, in our times, I am a pass out from Denobli school, डिगवाडी, इंधनबाद, a convent school, which was, means, एक्सलराई जमशेदपूर से के foundation से वो गवर्ण होता था, अभी भी गवर्ण होता है, डिणाबली school, डिणाबली group of schools धनबाद, उसमें डिगवाडी या CFRI, Central Federal Federal Research Institute, FRI या CFRI कहते हैं, भारत सरकार का Federal Research Institute है, उसी के बगल में, वो स्कूल बेस्ट था, एंड, लेट मी टेल यू, हमारे यां लैवरेरी का period, mandatory था, और एक किताब ले जाना, mandatory था, मैंने class 4 से किताबे पढ़नी शुरू की, एंड, ग्राजुली, fiction हो या classics, fiction novels मेरे लिए passionate, मैं passionate था, एंड, ग्राजुली इट बिकेम a madness for me in 2008 standard, एट या नाइट स्टैंडर्ड, वेन हम लोगा group बना, 4-5 लोगों का, कि 5 किताबे ले जा रहे हैं, और 5 दिन में, एक-एक किताब अपनी पढ़कर, दो घंटे के अंदर, next day, exchange करेंगे, तो आप उने के सर्फ fiction novels क्या, बहुत थी, fiction novels बहुत थी, और एक हफ़ते में लोग पांच किताब पढ़ते थे, 9 stand में ये condition था, इन फेक्ट novels पढ़ते पढ़ते डांट भी खादें लेकिन क्या कहा जाएं, फिलहाल उस पर क्या depend करता है, कि reading और writing skills क्या है, आप, यस, देखा गया है, it is estimated that half the people of the world can speak more than one language, especially South India, और South India में दो भाशा हैं, कम से कम लोग जानते हैं, does it impact the wisdom and the levels of education, tell me students, impact करता है नो, बहुत impact करता है, तो ये लिखे हैं इसको, कि the process of learning to read begins with getting acquainted with letters of the alphabet and understanding the phonics sounds, a bit of phonics and letters, as the reading skills develop, children become adapted at perceiving letter sounds, and how they come to learn to perform words, eventually from letters to phonics to understanding sentences and to writing and framing sentences, this is the skill which gets up from the age of 6 to 7 years till the age of 10 to 11 years, ये रिखेख निये शो किया है, ब्रेन में एक जगह है विजुल वर्ड फॉर्म एरिया वी डबलू एफ है नोट कर लिजे यह देखिए यह देखिए इस्पे बहुत कुछ बिपैंड करता है आपकी बिचाति रीडिंग है रीडिंग को लेकर क्या एंड क्या इसमें नेईट्रिशन का भी ऐसर है यह देखिए having a good working memory and flexible reasoning skills commonly known as executive functions allows children to become better readers and reasoning comes with reading let me tell you students reasoning comes with reading आप कहते ना CSAT reasoning aptitude आपे देखा होगा आपके जो teacher है यहां जो पढ़ा रहा है आपको quantitative aptitude he might have told you something that it is not about CSAT it's about getting a general aptitude कि normally life decisions कैसे लिए जाएं और ये किताब पे भी बहुत depend करता है लेकिन कितने बच्चों में दिक्कते होती है dyslexia पता है ना आप लोगों को मुझे पता ये students dyslexia यह देखिए disorder mark by difficulty in reading it's a neurological problem aphasia यह देखिए aphasia is another language disorder caused by brain damage such as stroke अगर brain में कुछ दिक्कत हो गई hemorrhage हो गया blood leak कर गया उस scenario में अलेक्सिया भी एक बिमारी है inability to comprehend written language और agraphia inability to write coherent लिए देखिए जो लोग लिख नहीं पाते हैं उन्हें एग agraphia बिमारी है देखिए यहां पर students so this is it तो अब सवाल ये है कि सर ये dyslexia का थासर disorder बताई देखिए dyslexia as a child gets older dyslexia can often look like difficulty spelling simple words reluctance in reading aloud in the class confusing letters with similar shapes mixing up the positions of sounds in a word dyslexia क्या ये वर्ड बहुत commonly अभी सुनाई दे रहा है tell me students तो यही डी बालस में बता रहे हैं nutrition reading habits के बारे में details बता रहे हैं और अगर नहीं ठीक हुआ अगर reading habits to dyslexia agraphia या एलेक्सिया ये बिमारिया हो सकती हैं आगे and those who are speaking multiple languages or no multiple languages उस सिनारियो में ये this they are better off but अगर उन्हें एफेजिया है या dyslexia और multiple languages जान रहे हैं वो तो और difficulty होती है students these are neurological या hemorrhagic disorder से देखिए नहुर से संबंदित आए फिलाल आगे बढ़ते हैं next topic कल आया है students science and tech में is India lagging in measles vaccination ये देखिए डब्लो एचो का report ने दिया है कि इंडिया में measles vaccination में बच्चे नहीं लाय जा रहे हैं ये देखिए measles cases in India देखिए a new report from WHO and US Center for Disease Control and Prevention said measles cases in 2022 have increased by 18% death by 43% globally measles क्या होता है ये देख लिजे पहले नाम सुना है मुझे पता है students measles contagious disease virus spreads through air infected person cuffs or sneezes measles starts with cough running nose red eyes and fever gradually rashes come up tiny red spots break out it can be fatal in many cases it can be fatal measles measles का देखिए यहां पर detail देखिए यहां पर students have a look measles also called rubella ये देखिए occurs in children of 3 to 5 years of age incubation period 8 to 14 days ये देखिए causative organism rubella virus mode of transmission direct droplet and direct contact दोनों तरीके से ये देखिए measles देखिए fever running nose cuff red spot watering of the eyes red rash rash spreads all are over the body and finally it can be fatal इसको ठीक करने के लिए ना होने देने के लिए वैक्सिन लगाया जाता है और इस वैक्सिन का नाम है measles mumps rubella नाम सुना है अपने mmr वैक्सिन ये देखिए नाम सुना है measles mumps rubella वैक्सिन ये देखिए अब सवाल यह है कि यह यह पूरा आर्टिकल सर किस चीज़ पर बेस्ट है समझ में आ रही है बाते मुझे बताईए student session कैसे चल रहा है एक घंटे का session हो गया है and let me know how is the session going on we are going to see what has been written in this article about rubella measles and measles vaccination ये contagious है दिकत की बात है अगर हो जाये किसी को vaccine देने के बाद क्या नहीं होगा उससे इसकी guarantee नहीं है लेकिन नहीं होता है कभी बहुत rare case में हो सकता है लेकिन जनरली नहीं पाया गया है अगर vaccine दिया गया गया के vaccination में क्यों दिक्कत आ रही है देखा जाए students the topic discusses measles vaccine people are not coming not coming people ये देखिए reasons पहला reason did covid impact the vaccination and immunization of other things ये रेखिए immunization impacted कोई गया ही नहीं अस्पताल जाना छोड़ दिये हम लोग agree कर रहे है मुझे बताइए पहली पर लगा कि अस्पताल के बिना भी रह सकता है इंसान शहर में got it second point एक बहुत important discussion ये देखिए MMR vaccine causes autism ये एक report आई थी 1996 में मैंने वो report पढ़ा हुआ students ही देखिए इस report को courage किया गया after 10 to 12 years कहा गया not valid this report autism पता ही आपको क्या है autism spectrum disorder is a learning disability और कहा गया था कि autism क्यों हो रहा है उस report में MMR vaccine is stored in mercury and mercury becomes dangerous for brain development ये देखिए so अब ये report खारीज कर दिया गया this report has been shelled off ये देखिए mercury is it dangerous for brain tell me students let me know mercury and lead mercury and lead क्या ये monosodium glutamate agenomoto MSG Chinese diet Chinese food में पाया जाता है मुझे बताईए है lead तो यहां mercury और lead के components यहां पाये गये थे तो यह अभी भी विश्वास है कितने लोगों मैं मैं बता दूँ आपको students many parents don't go for vaccination don't go for vaccination for MMR ये देखिए they believe that their kid will be affected because of autism so these are two things two reasons why the measles vaccination rates have fallen down और ये सबसे ज्यादा US में हुआ है जो second reason है US में अभी भी belief है that MMR vaccine causes MMR के तीन डोसेत होते हैं MMR vaccine causes problems in brain development clear और तीसरी बाद students measles mumps rubeira vaccine इंडिया में तो आलागी case है ये देखिए quality of vaccines अब मैं बता दूँ आपको इस vaccine में या कोई भी बच्चों के vaccine में जब virus the attenuated this particles जाले जाते हैं that is weakened particles will cause fever to some extent inflammation yes लेकिन महराश्ट में आज से 6 साल पहले मुझे याद है मैं पढ़ाया था बच्चों को अपने offline class में उस समय जब offline class चल रहे थे उस समय so that time I taught a case study from Maharashtra पूने पूने में ही एक hospital में लगभग एक सो के आसपस बच्चे बिमार पढ़ गए थे MMR vaccine के बाद की देखें quality is a big effect out here clear quality yes has asked a question that sir don't you think we need our educated rehabilitation centers for such disorders like autism let me tell you students we need rehab centers but first we need to recognize the problems of the kids that's it so all keval rehabilitation centers का नहीं सवाल उसमें तो और दिक्रत हो जाए कि पता है क्या segregate कर दिया जाए सबसे बड़ी समस्या developmental disorders में कि लेबलिंग कर दी जाती है एक ही तरीके से that बच्चे को परिशानी है किसी इसकी दिमागी परिशानी है यही समाज है हमारा और यह चेंज नहीं किया है एक टैबू होता है अगर कुछ इस तरह के विमारी किसी बच्चे को हो जाए तो अगला टॉपिक स्टुटेंट्स कली आया दा हिंदु में हायर ब्यमाई एससे बिंक्रीज कैंसर रिस ब्यमाई बॉडी मास इंडेक्स यह कैसे निकाला जाता देख ली यह स्टुटेंट्स कैलकुलेटर पर यह देखिए बॉडी मास इंडेक्स वेट बाई हाइट स्कुएर केजी बाई मीटर स्कुएर यह देखिए अगर यूके में आप हैं तो बोला जाएगा साथ सो तीन से मिल्टिपलाई करो वेट बाई हाइट स्कुएर देखिए इंचेज और मीन्स अलग यूनिट से मेजर करना देखिए यहां पर और बी एम आई फर्मॉला निकालने के बाद जितना बी एम आई जादा है उतना कैंसर डेवलप होगा यह लिखा हुआ है अब क्या यह सही गलत है नहीं पता है रिसर्च आया है लेकिन यह फर्मॉला याद कर लीजिए बाड़ी क्जिए एक टापिक तो होगिया स्थुडेंट्स कंबाला, हाई आगे बढ़ते है रिखित निटिश कुमार को नहीं पढ़ना है निटिश कुमार के डिमांड को पढ़ना है वो डिमांड कर रहे हैं बिहार को स्पेशल करेगरी स्टेटस दिया और आज दो हीं ने देखिए इन 1969 घेचेशंट के असमन नागा लैंडम और गarnya испrejal अग मेश्चियल क्टिगरी कुछ ऐसा फोटो यह देखिए समझ में आ रही चीजें बताईए मुझे स्टूडेंट्स ये देखी वेबर्स पुट अप हाउ इंक्रीज बी-े-म-ई इसके लिए वो रिपोर्ट पढ़ना पढ़ेगा वो जाना पढ़ेगा लैब में जहां पर उसने बनाया है रिपोर्ट वो यूएस में लैब है हमें केवल कंट्रूजन दिया गया है पढ़ लिया जाया है क्या दिकत है हमें लिखना कैसे अरीसेंट रिपोर्ट ओके तो ये देखिए एक दो तीन चार और ये सेवन सिस्टर्स अफ नॉर्थ इस्ट एलेवन सेवन प्लस फूर इलेवन यानि वेस्टन हमालाए बेल्ट इस्टन हमाले बेल्ट complete अलाभोed Assam complete Special Category Status दे दिया गया है ड्रायटेरियाacia क्या होता है Special Category Status का और magist neo से स्टेट से भी डिमांट कर रहे हैं नेटिश कुमार जी डिमांड कर रहे हैं और ये भी डिमांड कर रहे है है capital लगाने वाले यह देखिए capital लगाने वाले means capital बनाने वाले विशाखा पत्नम यामरावती या कहा capital बनाया जाव यह discuss नहीं लेकिन special category status चाहिए special category status is a concept of planning commission let me tell you planning commission 1969 and there is a formula for it and there are certain इदों क्यों demand कर रहा है क्योंकि उसके लिए formula है पहली बात formula में अगर आप सटीक बैठे तो आपको special category घोशित किया जाएगा special category states और अगर घोशित कर दिया गया तो आपके लिए आप देखते होंगे आपके आते हैं घर पर चाचा मामा लोग आते हैं एक बहुत कोई अमीर चाचा या मामा है कोई so it's like जाते जाते रख लो बेटा यूप ऐसी त्यारी कर रहे हो पांच जार रुपए रख लो बाकि लोगो दो जार रुपए दिया गया आपको पांच जार रुपए ये क्यों means ऐसी रख लो special category status दिया गया तुमें त्यारी कर रहे हो लंबी त्यारी है शुब कामना है पैसा आ जाएगा ऐसी कोई यहां पर पिन हटा देंगे पैसा आ जाएगा कोई पैसा डाल दें त्यारी कि आंदर प्रदेश शीफ मिनिस्टर लेट सी वट इस स्पेशल केटगरी स्टेटस कंसेप्ट इस अ क्लासिफिकेशन ग्रांटेट बाइट सेंटर तो एसस्ट डेव स्पेशल केटेगरी स्टेटस वजेट इंट इस पर देख लिजे तूडेंट्स पर डेटर्मीन होता है यह देखें हीली टेंट लोग देंसिटी लोकेशन अलोंग बार्डर्स एकनोमिक बैकवर्डनिस और देखा जाएग पांचवा क्या है let's see yes five two minutes five reasons five reasons आई देखते हैं इस फर्मॉला में क्या है पहला हिली एंड डिफिकल्ट टेरेन हिली रिजिन्स लोग पॉपलेशन देंसिटी यह देखिए यह ट्राइबल पॉपलेशन यह देखिए सेकेंड फैक्टर थर्ड स्टेर्जिक लोकेशन अलंग बॉर्डर फॉर्थ एकनॉमिक बैकवर्डनेस और फिफ्थ नॉन वायबल निचर आफ स्टेट फिनेंसिज यह देखिए स्टेट लोन में ही चल रहा है देखिए क्लियर तो जो चार फैक्टर वहां दिये गए उसके अलावा नॉन वायबल निचर अफ स्टेट फिनेंसिज रिपीट हिली टेरिन हिली पहाड़ी निटिश कुमार जिने कहा कि बिहार को स्पेशल कर्टरियर स्टेटिस दिया जाए पहला क्या पांच क्रिटेरिया कौन से पे आप खड़े उतरते हो बताओ पहला हिली टेरिन बिहार में तो पता नहीं यह जोग्रफी पढ़ना पड़ेगा यह तुम्हों डिसाइड करो हिली टेरिन है कि नहीं सेकेंड पॉइंट लो पॉपॉपॉलेशन डेंसिटी नहीं बिहार में तो यह बिलकल नहीं है जन संख्या ही तो है ट्राइबल पॉपॉलेशन और कर्खिंट ट्राइबल पॉपॉपॉपॉब्लेशन भी नहीं है निक्स्ट बтовकिस्ट हां येैं बाइट पर लोकेशन नेक्स्ट सॉक्व स्फेस्ट यह तो बिलकुल है अंट फित र वाइबन लिचर आफ स्टेट फिदेंसे ये तो हमेशा से रहा ये देखिए आल डट कंसेप्ट तो कहा गया लेकिन ये पांचों सैटिस्फाई होना चाहिए ये तो पच्छडे में पढ़ गया सब कुछ पांच कैसे सैटिस्फाई होगा पहला दो तो हो इनी रहा है ये में कुछ सैटिस्फाई ही देखिए हांद प्रदेश बार-बार कह रहा है हाइदर निकल गया भाई मेरे हाथ से मुझे स्पिशल कड़़ी स्टेटस दे दीजिए हाइदर बाद निकल ने इस पांच में से कुछ है नहीं नहीं है तब कैसे दिया जा नहीं दे दीए category status यह देखिए जो ग्रांट मिलता था उसमें 30% इन स्टेट सी दी पूरा फिनेंस यह कहां से planning commission से however after the abolition of planning commission and the recommendation of the 14 and finance 15 finance commission assistance has been subsumed in increased evolution of funds to the states यानि यह फाइदा चला गया है लेकिन और भी कुछ फाइदे हैं और वो फाइदे बहुत important है और वो है centrally sponsored schemes में centrally sponsored schemes में जहां normal राज्यों में यह देखिए funding 60-40 का होता है 60 center देगा 40 आप दीजेगा राजे सरकार यहां पर 90-10 होता है यह note कर लिए यह आज भी चल रहा है students very important and second point जो अभी भी चल रहा है special category states में that is customs duty excise duty income tax rate corporate tax rate सब लो रहता है यह absent to attract industries are you getting it to three positive three extra things were there concessions were there for the special category status first यह देखिए first was grant यह remove कर दिया गया है second point centrally sponsored schemes 90-10 ratio instead of 60-40 ratio and third यह देखिए tax rates less less पास क्या tax rates लो होंगे तो क्या industry attract होगी वहां पर यह देखिए तो अब बिहार कहरा भी अब बहुत हो गया नहीं समझा रहा है दिमाग दुरुस्त हो चुका है कोई भी स्टेटस यह देखिए LDS तब तक तब तक सरकार ही गिर गई आए आगे बढ़ते हैं यह देखिए सरकार कहां गिर गई सेंटर में गॉट इट तो कहीं ऐसा तो नहीं है इससे कुछ लिंक्स लग रहा है आए देखिए स्टूडेंट्स जो कोशिश करेगा स्टायर स्पेशल कड़ी स्टेटस देने का अगले साल नहीं पता रिटर्न कर पाएगा कि नहीं सेंटर में फिलाल यह देखिए टेलंगाना में अलग ही लफड़ा चला हुआ है यह मैं तर्मरी का और तिलंगाना के फार्मर्स ने का टर्मरीग होता है टर्मरीग बोर्ड स्टूडिश की घी देखिए आये देखते हैं तर्मरीक बोर्ट तैलंगाना में देखिए कहां पर ये दह हंदों में कलाया इस्टिक्ट ये देखिए करीमनगर ये देखिए स्टूडेंट्स देख रहें आप यहाँ पर और निजामाबाद ये देखिए नोट कर लीजिए तियलंगाना के जिले हैं टर्मरिक सबसे जदह होता है ये देखिये हलदी ये देखिए तो अब बताएए यहां के फार्मर्स जो ग्रोव कर रहें टर्मर्रिक उनको क्या डिमांड होगा मुझे बताएए आप किसान है क्या डिमांड होता है अब अब देखて है किया येइस ये देख़िए फार्मर्स नीड ऐशॉरैंस ये देख़िए अशुरेंस में सबसे बड़ा अशुरेंस इंडिया में क्या है MSP ठीक है तो फार्मर्स आर लाइक MSP MSP डिकलेयर करो सेकेंड पॉइंट टर्मरीक बोर्ट सेट करो प्राइसेश सेट करने के लिए और मार्केट देखने के लिए तर्मरीक इस और मेंडिसनल प्रॉपर्टी वेजिटेबल दू यू अगरी टर्मी स्टूडेंट सी देखिए हल्दी एंटिबाइटिक है और तर्मरीक लेकर इतना लफड़ा हुआया तिलंगाना मु यू नट विलीव सर मेंस मेंस हार गए हैं वहाँ पर ola करते हैं किसान यहां पर becks लो तर्मरीक डिकलिए करो लिए तो सब ने पर रामिस कि अगर करेंगे करेंगे कि अजब डिकलियर नहीं किया गया तो MLA's के एलेक्शन में ये लोग खड़े हो गए फार्मर्स पंदरह बीस फार्मर्स ये देखिए खड़े हो गए अलग से और सारे किसानें को वोट दे दिये और पूरा वोट पैटर्न शिफ्ट कर गया और हार गया वहां का MLA जो रूलिंग MLA था जिसने प्रामिस किया था सेकेंड टाइम लास्ट येर 2019 के एलेक्शन के पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर साब ने भी कुछ बताया शायद बोला था टर्मरी को लेकर वो पूरा नहीं करते देखें तो ये फार्मस बनारस चले गए वरांसी ये देखिए और वरांसी में जाकर फाइल कर दिया निगलियो मिद्वार का MP का पोस्ट के लिए एलेक्शन के लिए फाइल कर दिया अपना इस कैंडिडेचर ये देखिए लिखा हुआ यहां पर प्लेट स्पोयलर गार्णरिंग ओवर वन लैक वोट्स और रिजल्टिंग डिफीट आफ देखिए अफ भारत राष्ट समीटी उसके बाद जो जीता वहां से उसने का हाँ भाई मैं प्रामिस करता हूं मैं लेता हूंगा उसे डर था इधर 2019 के एलेक्शन में बनारस पहु इंटर्ट एलेटोरल फिल्ट विट 27 नॉमिनेशन और फॉलओट अपन 2019 लोग्सवाई एलेक्शन विट 183 इंद फ्रे इन फैक्ट 35 फार्मर्स ट्रैवल तो वरांड सीय तो फाल दिर नॉमिनेशन अगेंस दप्राइम मिनिस्टर फ्रॉम वरांड सीय देखिए तो बस यह लोग कह रहे हैं कि देखो भाई टार्मरिक बोर्ड गठित कर दीजिए नहीं तो आप समझ सकते हैं हम लोग चल देंगे पैदार डिमांड के लिए नहीं तीक एलेक्शन फाइट करने के लिए यह देखिए यहां से प्रेलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट निजामाबाद और करीम नगर यहां से और भी एक चीज़ इंपॉर्टेंट टर्मरिक बोर्ड यह जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ एशुरेंस रहना चाहिए अधर्वाज इडिए ट जाचन भाई गवर्नर दज नॉट में डेथ अपड़ बिल्स प्रीम कोट ने का है निउस चली रहा है आटिकल दो सो को लेकर ये कल दा हिंदू में आया श्टूडेंट देखें यहां पर क्या लिखा वाई एक्ट्रा पॉइंट यहां पर आटिकल 168 गवर्णर इस अंडर 168 आटिकल 169 विधान परिशल का भी गठन कैसे होगा और विधान सभा एवरी स्टेट शाल है विशल कंसिस्ट अप गवर्नर तौंसिल एंड असेंबली यह देखें लिखा हुआ है तो आटिकल 168 और 169 वर इन दे निउस में सवाल पूछा गया था हाव इस अपर हाउस इ इस फॉर्मड इस डिपेंड अपन दे लोवर हाउस डू यू एगरी तेल में स्टूडेंट्स कौन कौन से स्टेट्स में बाइक कैमरल दो हाउसे मुझे बता दीजे आईए आगे बढ़ा जाया फिदान कंबाला भी हो गया अब बढ़ चलते हैं जी एस पेपर तू इंट ये इनसान नहीं खुश दिख रहा है ये चाइना का फॉरेंग में स्टूड़ी देखी इनको किड्नैप भी बीच में किया गया था किसने किया था चाइना के सरकार में कर दिया था वहाँ जब जाना बोलता है कोई तो गाइब हो जाता है देखिए जापान चाइना के 2022 के प्रिलिम्स में इसलिए इसलिए एक खुश नजर नहीं आ रहा है शाहिए गायब हो जाएंगे ज्यादा बोलेंगे तो नहीं वहां पर आएए देखते हैं आगे तो अब तीनों देश एक साथ आने की कोशिश में देखिए लेट सी तो अब इस पर कुछ ने कुछ नहीं आएगा ट्राइ लैटरल फॉरेंग मेंस्टर्स मीटिंग बहुत इनों बाद हुई है और इस लाइक यार कुछ तो हमनों काम करें साथ मिल कर देखिए जापान साथ कुरिया यहीं पर वो आईलेंट से स्टूडेंट्स एक सबस सिंकागू आईलेंट्स यस करेक्ट बिवीन जापान एंड चाइना आया आगे बढ़तें स्टूडेंट्स फार राइट टरन यूरोप में एलेक्शन सा यूरोप नहीं अक्रॉस दे वर्ल्ड तू यहर से जो कंजर्वेटिव पार्टी यह फार राइटिस पार्टी जीत रहे हैं फिर वह कित हो रही हैं अगली बार यही चल रहा है पोलेंट में से बने अभी डिवीत है वह गया है और यूर को Conservative Party सामने आगई यह स्टुटेंट्स, नीदर्लैंड सी देखिये, पार राइट टर्म, ऑन गीट विल्डर्स, विन नीदर्लैंड, नीदर्लैंड is a developed country of Europe, you can see it here, the largest port of the world Rotterdam lies here, यह देखिये, largest port, steep port, in terms of amount of cargo handle, Amsterdam is the capital, The Hague is the headquarters of ICJ and International Criminal Court, ICC, यह देखिये, रिवर राइन यहां से निकल कर जाती है, और राइन डेल्टा पर ही Rotterdam बेस्ट है, यह देखिये इस जगह पर, और नीदर्लैंड का कोर्स नॉर्थ सी से लगता है, आप देख सकते हैं, students, येरोप में ये देश है, क्या ये clear है, मुझे ब सवाल ये हर जगह economic downturn चल रहा है, नीदर्लैंड्स, नीदर्लैंड्स को लेकर मैं और बता दूं, दो चीज़े जो पता नहीं होंगा आप शायद, नीदर्लैंड्स की company सबसे बड़ी company थी पहले, इसी को देखिये, डच, यही के लोगों कहते हैं, Dutch language ये बोलते हैं, डच भ companies, वो नहीं, ये शेल्ल वाकि में इसका नाम है, Royal Dutch Shell Company, अब देखा हो ये शेल का पेट्रोल पम जगह जगह पर है students, नीदर्लैंड्स, सी लेवल के नीचे भी है, ये सेकेंड पॉइंट, ये देखिए, या इसका अच्छा खासा हिस्सा, क्लूड आयल के एक्सपूर्ट से जाता है, नौर्ट सी में इसके अच्छे खासे, आयल वेल्स है, सेकेंड, ये सी लेवल के नीचे है students, और सी लेवल से बचाने के लिए, इस बिल्ट अप सब्थिंग काड़ पॉल्डर्स और डाइक्स, पॉल्डर्स और डाइक्स, जाकर देखिएगा, वाल्स होते हैं, सी सी लेवल से बचाने के लिए, इस और सी सी से रिकलेम करने के लिए, ये पहला देश है, और इसी के एक सैंटिस ने चार साल पहले 2019 में एक प्रोपोजल सेट किया, कि सी लेवल बढ़ेगा पूरे वर्ल्ड में, हमारे यां नहीं बढ़ेगा, क्यों हम लोग बाल्टिक सी को सारी, हम लोग नॉर्ट सी को ब्लॉक कर देंगे, यहीं पर यूके है, यूके और नॉर्वे के बीच में वाल बना देंगे, और यूके और फ्रांस के बीच में वाल बना देंगे, तो बाल्टिक सी में, बाल्टिक सी, सारी, नॉर्ट सी हैं क्लोस कर देंगे हम लोग कम्प करते थे तो आप बिना पूछे वाल बना देंगे हम लोग उसमें बोरिस जॉंसन थे उन्होंने कहा कि यह मेरी बारे में यू कि हर जगा आ रहा है डिसकुशन में हमसे पूछा नहीं लोगों ने फिलहाल वो शेल्वाफ कर दिया गया प्रोजेक्ट लेकिन कहा है उस सेंटिस के कारण माँ सरकार गिर गई है और दूसरी सरकार आई है और यह कहरें फार राइट एंटी इसलाम पॉपलिस्ट हैं पार्लेमेंटरी एलेक्शन ने दिखा दिया है कि अब यह लिबरल सरकार नहीं रही है ताइम विल से वाट पॉलिटेक्स विल टेक टरन इन यॉरॉप इसी पर आर्टिकल आया स्टूडेंट्स आई आगे वरते हैं मेंज एडिटोरियल आया है आज हिंदो में देखिए एडिटोरियल देखिए पार राइट टरन आज की तारीक में नेक्स टापिक आंड ग्रुप सीज़ेस चाइना म्यानमार बॉर्डर क्रॉसिंग फ्रम म्य को सप्रेस करके वहां रूल कर रही थी वहां चाइना कह रहा था मैं पैट्रोलियम पाइप्लाइन बनाओंगा वहां यह सेपरेटिस्ट इंफ्लूएंस इतने बढ़ गए आज की तारीक में सुडेंट्स आज का यह नियूज है इसने सीज कर लिया एक चेक पोस्ट यह चे सपोर्टेड दा कंसेप्ट आफ मिलिटरी रूल इन मैंनमार एंड यह देखिए मुजे को कैप्चर कर लिया इन सेपरेटिस नहीं देखिए मैंनमार इसन दा लाइम लाइट मालम जला यूपीएसी त्यारी कर रहा है मैंनमार का सारे स्टेट्स याद हैं और सिटी जो यह मैंनमार का कैसे याद कर लिया यार क्या करें अब यह सब जगह यह सब न्यूज में ही चल रहा है क्या लास्ट वीक कुछ मीजोराम और मनीपूर के भी न्यूज आया थे हैं मैंनमार से बार्डर पर की देखिए क्या कोई नदी आई थी न्यूज में मुझे बताईए चैट बॉक्स में स्टूडेंट्स फिलाल प्रेलिम्स और मेंस के लिए इंडिया मैंनमार रिलेशन्स नेक्स टॉपिक एक्स्टेंट पेज आज का यह देखिए यह हैं चंग्पेंग जाओ फॉर्मर सीयो ऑफ बिनेंस इन ग्रीज सीव दोजार बात कर रहा है यूज गवर्मेंट ने बिनेंस वर्ल्ड का लार्जस्ट क्रिप्टो करेंसी एक्षेंज है उसके उपर स्लैप कर दिया है फाइन फॉर पांट ट्री बिलिएन ड casually कि रिकितो करेंसी करिप्टो करेंसी पुछा गया अलॉनमस्ट जी कहा हैं नहीं पता फिलहाल यह चेल जाएंगे अरि छृचेंट नहीं दिया कियो है थैं कियो है लीगल एशू इस बिनेंस फेस करा पिनेंस इस बता तो गल्ती है बिनेंस दा क्रिप्टो करेंसी एक्षेंज है अच्छा ब्लैक मनी येस जाट मेंस इट नॉट टेकिन डियू स्टेप्स तो काउंटर मनी लॉंडरिंग इन इस एक्षेंज बस इसी को लेकर लगा दिया गया फाइन नोट कर लिजिये अब सवाल ये है कि ये हमारे लेलेवेंट क्यों है क्रिप्टो करेंसी क्रिप्टो करेंसी के कौन्स डिसड़ांटेज़ वहां लिंक करना है मनी लॉंडरिंग का नया धंदा क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज पे चल रहा है अब और जैसे ही ए करेंसी जाने शुरू होंगी शायद उसके लिए भी तरीका इंजिनियर किया जाए कैसे ए वैलेट्स और करेंसी में या डिजनल करेंसी में कैसे जिनरेट किया जाए ब्लैक मनी करेंसी यहां से इतना ही काफी है इनका फोटो देखिये और वर्ड का लार्जेस क्रिप्टो करेंसी एक्चेंज बिनेंस पढ़ लीजिये और मनी लॉंडरिंग अक्टिविटीज नेक्स्ट इंडियन एककनॉमी जी एस पेपर 3 लाइमेंट का न्यूज एटी एक्सपोट वा वही चाय की तो खेती बरबाद होती दिख रही है इंडिया में आई देखते हैं कहानी अब तक लास्ट दो साल से डिसकुशन चल रहा है चाय की खेती के उपर लीफ्स नहीं आ रहे हैं नए लीफ्स लीफ्स दो बार आते मैं बता दूँ एक बार नॉयंबर में आते हैं न स्टूदेंट से तीजे रहे है कि ऎकले वी नियूज में था देट लीफ का दो प्रकार होता है और्फोडॉक्स प्रोसेसिंग जिसमें चैनल नहीं अटाइच के रहे था और एक होता है सीटी सी में केमिकल प्रस्टिंग होती है स्टूडेंट्स यानि आप चाय भी पी रहें तो केमिकल है मैं बता दू क्या चिंदा की बात है जैसे तो केमिकल वाली चाय पी रहे हैं पानी में दूड डाल रहे हैं चीनी डाल रहे हैं चाय पती दोचार चमच पढ़ गया आज की तारीख में पहले एक चमच चाय पती में चाय में बहुत कड़क चाय बने थी कड़क वाह चाय अब चार या पान्च चमच में भी कड़क चाय नहीं बन रही है मालूं कि चाय पी के सो जा रहा है इंसान क्यमिकल प्रोसिंग बहुत ज्यादा हो गया अभी यह देखिए अज मैं बने यह प्लेज लए एक्सट्रा यप मैं गुरिण लिफ टी-पी हूँँगा आज से भारत सरकार का प्लेज नहीं है ये ये मेरा प्लेज होगे आलग से ये देखिए बहुत केमिकल्स मतलब अभी ऐसे केमिकल्स उसमें डाले जा रहे हैं कि खेर छोड़ दिया जाए अभी यहां देखते हैं इन टर्म्स उफ वॉल्यम इंडिया स्टी एक्सपोर्ट्स हैव शोन असलंप उन एयर टू यर बेसिस कॉम्पिटीटर शिलंका हैज अलसो गॉन डाउन चाइना इस दे वोल्ड लार्जेस एक्सपोर्टर आफ टी फोलड़ बाई शिलंका कीनिया इंडिया यहां से यह दिख इंडिया रैंक फोर एक्सपोर्टर यह देखिए लास्ट यह भी नहीं हो जाय था दार्जेनिंग टी जो जिसको मिला है जिया ही टैग उसके नाम पर नकली चाय पत्ती आ रही है नेपाल से देखिये तो यह नोट कर लीजिएगा मांट कीनिया वरी इंपॉर्टेंट फिल इंडिया में क्यों कम हो रहा यह नहीं समझ में आ रहा है फिलंका भी महली प्रोडिस अठोडॉक्स टीए अकांट फिप्टी परसेंट ऑफ ग्लोबल ट्रेड इन ओर्टाओक्स वरी इंपॉर्टाओक्स ग्रीन लीफ टी आफ अफ अफ दे वर्ल्ट टोटल इस प्रोडु ते भी मैं कल पढ़ रहा था सुबरत सहरा जी का थोड़ा लाइफ हिस्ट्री पढ़ रहा था मैं इनके बारे में फेमस हुआ था दोजार तीन चार में जब उने अपने बेटे की शादी की थी शायद सुबरत सहरा सहरा ग्रुप के चेयर परसन जिनोंने इंडिया की किया था और मीन्स बॉल्लिवूड के जाने माने से उनका रिले मीन्स बहुत अच्छी फ्रेंड्शिप थी दोस्ती थी और 2009 में उन्होंने एक बॉंड निकाला कॉर्पोरेट बॉंड सहारा गुरूप का वो बॉंड निकाला गया लोगोंने बहुत जादा पैसा मीन्स बॉं जा गया वो बॉंड जारी करते ही एक insyaan सा कुई मुझे नाम याद नहीं है उसने जाकर case कर दिया National Housing Bank के पास में National Housing Bank की तरफ से और चिठी भी लिखती National Housing Bank को कुछ घर को लेकर और construction को लेकर वो bond लिया गया था ने आजबी के officials ने सुब्रत सहरा के यह चिठी भेजी उन्होंने का यह सेवी का मामला है तुम मत पढ़ो बीच में तो नस्वी ने कहा धन्यवाद आपने बता दिया सेवी के बारे में यानि अब गरत कर रहा है सेवी को चिप्छे लिखती और सेक्रेटिज एक्षेंज बोड अफ इंडिया जो 1992 में जिसको स्टेटरी स्टेटस मिला था सेवी को फारशद म कोट में केस चला गया सुब्रीम कोट में केस चला गया और कीश वारा पंदरेटे के साथ पैसा रिटन किज़े तब तक सहरा घुर्प के शेयर اور बाकी चीज़े नीचे गिर चुकी थी देखिए इस संसार में एक ही चीज़ होता है नाम के उपर पैसा आता है क्या पैगरी करते हैं मुझे बताइए स्टूडेंट्स पैसे से आप नाम नहीं कमा पाईए नाम से पैसा जरूर कमा लीजिएगा और एक बर नाम डूब गया तो पैसा वापस मिनना बहुत मुश्किल हो जाता है क्लियर तो बस वही उनका दिस उनके डाउनफोल का कारण बना तो यह देखिए स्टूडेंट्स यह नया सेवी का अब सेवी पे डिसकुशन था इसलिए मैंने सुब्रत सहरा जिगाई बता दिया मैंने कल पढ़ा उस इस के बारे में डीटेल्स में से यह भी मार्केट रेगुलेटरी फ्रेमवर्क फर इंडेक्स प्रोवाइडर्स इंडेस प्रोवाइडर्स इंवेस्मेंट के लिए क्या कोई इंडेक्स कुछ कुछ जारी किया जाता है मुझे बताईए तो यह देखिए नियू रेगुलेशन प्रोवाइडर्स फ्रेमवर् डिस्ट होते हैं देखिए यहां पर आर यह आई टी सुनाएं आप लोगों ने टल्मी स्टूटेंट्स अब यह आई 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 टी या जो इन्वेस्ट्मेंट ट्रस्ट होते हैं वह भी दिस्ट होते हैं शेर मार्केट यह गवर्मन्ट आफ इंडिया भी कुछ लेकर आई थी ऐसा कुछ पी एक इन्वेस्टमेंट का मुचुल फंड मुचुल फंड कंपनी बोलती है आपको पैसा देने के लिए यह डिरेक्ली कंपरी नॉंच करती है भारत सरकार ने भी नॉंच किया था मैं बता दूं आपको बात समध्य में हारी टैल मुंए, रियल स्टेट इंवेस्मेंट ट्रस्स तैप ओफ-इंवेस्टमेंट आप से कहा जाता है फरिजाए पी एसी इंवेस्मेंट के लिए बाहरत सरकार लिए- इस नया इंडेक्स डैट इसमें ONGC, this IOC, सब का shares में investment किया जागा, club किया जागा, सारी companies के shares इसमें रहेंगे, club करके. It's like a mutual fund type of thing. Directly कहीं नहीं लगाया जागा, लेकिन वो आप खरीच सकते हैं, उसमें लगा सकते हैं, पैसे. तो SEBI, किसको देखता है, स्टूटेंट, SEBI sees the exchange market, stock exchange, Bombay stock exchange, national stock exchange. Already नियम कानून बना हुआ है, BSC और NSC पर companies की listing को लेकर, बना हुआ है न, मुझे बताईए, लेकिन ये investment और indices को लेकर नहीं बना हुआ है, इसी के लिए ये नया, नया rule आया है, ये देखिये. So, SEBI has brought out, bringing in more transparency, accountability, governance and administration of financial benchmarks, that's it. NSC और BSC के लिए है, overall, की mutual fund और as a real estate investment trust regulations, ये देखिये, इसको और strengthen किया, that's it, ये देखिये. इसके लावा, social stock exchange, क्या, ये भी आपने सुना होगा, students, overall, this index providers का मतला होता है, NSC, BSC, ये देखिये. तो ये overall इनके लिए regulation, companies के लिए regulation है ही, इनके लिए भी regulation. अल्लास चे लियाद कर लिए कुछ NSC का कुछ लफड़ा हुआ थाना, वो हिमाले कोई बाबाजी थे, वो बता रहे थे, और computer में लॉग इन था उनका, नहीं? तो ये जो इंडेक्स providers के लिए जो ये कानून है, ये 2013 में global level पर आये थे, IOS CEO principles for financial benchmarks, ये देखिये, International Organization of Securities Commissions, नोट कर लिए, ये global body है इस फिल्ड में, इसका headquarters, Madrid, Spain, ये देखिये, It aims to bring together the world's securities regulators, SEBI EC के अंदर में एक body है, and is recognized as global standard setter for security sector, ये देखिये, International standards ये develop करता है, black money रोकने के लिए, companies को लेकर लफ़ड़ा कम करने के लिए, that's it. Clear, तो NSC and BSE index providers, National Stock Exchange, Bombay Stock Exchange, उनके लिए नया कानून, और ये IOS CEO की तरफ से, क्या ये कानून modify होते रहते हैं time to time, they are needed, you know why students, because घपले नए नए होते रहते हैं, तो यही है students, आज का पूरा का पूरा discussion, दो घंटे का discussion हो गया, लगभग, कैसा रहा सेशन, बता दीजे मुझे, एक topic रह गया है, कुछ, इसराइल हमस वार को लेकर कल explain page आया था, कल देख लेंगे हम लोग, एक ही topic रह गया, बाकी सब आपने क्या क्या देखा, आप देख सकते हैं, पूरा topic डिसकस कर दिया गया, कल और आज का, कल, 8.30 पर session timing, expect कीजिए, session शुरू होने का, कल से previous question paper include किया जाएगा, optional के उपर discussions include किया जाएगा, current affairs में, के तम दोती का को, प्त्ति के बारे हो बारे हो पिंधी पर दिसकत किया आम लोगों के पारे में, मुवी ने डिसक्स किया गया, डिसक्स किया है, फोक स्पोर्ट और तूलू नाडू क्या है, डिसक्स बाइ कामर लेजिस्लेचर आर्टिकल 168-169, वी अलसो डिसक्स टर्मरिक ग्रोइंग रीजन्स, करीम नगर और निजामाबाद इन विच स्टेट जलंगाना, और यहां किस वी डिसक्स अबाउट निजिश कुमार जी, और स्पिशल कटगरी स्टेटस, चिला चिला कर बैठ गये हैं, वो गला भी बैठ गया है, लेकिन नहीं मिना स्टेटस. वी और स्टेटस अबाउट बीमाई फर्मूला, वी डिसक्स अबाउट मीजल्स वैक्सिनेशन और मर्क्यूरी अनलेड पोईजनिंग ब्रेन में, और आउटिजम का रिलेशन बोला गया था, मीजल्स के केसे बढ़ रहे हैं, लास्ट टू यह यह कल एक्स्टेट पेज में आया था दाहिंदु में, वी और से डिसक्स डिसलेक्सिया और मिस्टर डी बाला सुब्रमनियम्स कंसेट, बच्चा बहुत खुश के रहा है, बच्चे ऐसे ही खुश लगते हैं, जब वो किताब पढ़ते हैं, पर मैं बोलूँगा कि आप लोग इतने, यू आफ आज में इतना तो बदलाव ज़रूरी है आपकी तरफ से, उसकी अलावा स्टूडेंट्स वी दिसक्स्ट अबाउट अज अच्छे अच्छे आटिकल सायथ है आज, वी दिसक्स्ट अबाउट तूडेंट्स अपार्ट वी तौपिक आफ इस ग्रीन लीफ वोडाइल्स, य अगर पत्ते काटने आप पहुंच गया है तो महक रिलीस कर देगा प्लांट्स कुछ-कुछ, कुछ-कुछ बहुत ही तैंजी स्मेल्स होते हैं, आपको भागना पड़ता है वहां से, इस्पेशली इन वाइल डाइफ, वाइल प्लांट्स, वी अच्छे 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 a natural and sustainable living and raise awareness about Ayurveda, I have taken a pledge, I have taken a commitment certificate, it's not only about taking up a certificate, it's all about taking a commitment, this is known as something called as, from community participation to proactive citizen engagement, ये सब कोई ने सकता है जाकर, my gov.in portal पर जाकर, that's it, clear, और सक्षम कोर्स या कोई कोर्से के लिए अगर, क्लारिफिकेशन चाहिए, ट्रिपल नाइन, ट्रिपल एट सेवन थी फाइट पर संपर्क कर लिजेगा, इस एक साथ सेवा सवामतिक घोशना, कल मिलते हैं, साड़े आठ बज़े स्टूदेंट्स, यस, साड़े आठ बज़े कर, इसे याद रखेगा, 8.30 a.m., let's shift the timing, जितना पहले उतना अच्छा, जितना पहले उतना अच्छा, तो 8.30 a.m., और प्लान चल रहा है, एक जन्वरी से साथ बज़े सुबह सेशन शुरू करने का, that's it, take care, grid your head,